एक बर फिर से श्रदा कपूर की शादी की खबरे काफी तेज हो गई है जी हाँ उनके घर पर शादी की तैयारिया भी शुरू हो चुकी है तो आखिर किसकी दुलन बनेंगे आशिकी गर्ल और पापा शक्ति कपूर ने शादी के सवाल पर क्या कुछ रियाक्शन दिया है के बाद श्रदा कपूर शुषांत सिंग राजपूत के साथ शिचोरे में नजर आएंगी फिर वो बागी 3 का हिस्सा बनेंगी और फिर वो वरुंधवन के साथ एक बार फिर डांस बेस्ट फिल्म स्ट्री डांसर में लीड रोल प्ले करने वाली है जिसमें श्रदा अपने सेक्सी डांसिंग मूब्स का जलवा दिखाती नजर आएंगी फैंस को उनकी फिल्मों का बेसबरी से इंतजार है तो फैंस आने वाले दिनों में आशिकी गल का जलवा चाने वाला है बैक टू बैक उनकी आने वाली फिल्म में रिलीस होने वाली है जिसमें सबसे बड़ा हैं जी हां सही सुना अपने आशीकों का दिल तोड़ कर श्रधा कपूर आने वाले साल में मीडिया रिपोर्ट्स पीधित का क्षर्धा को जूने वाले डूले का नामë क्या है अजया कोई और नहीं बल्कि फैशन फोटोग्राफर रोहन श्रेष्ठा है जिनकी श्रधा के साथ हाली में अफ्यर की खबरे उड़ी थी मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो श्रधा और रोहन एक दूसरे को बीते दो सालों से चुपचाप तरीके से डेट कर रहे है ताजा रिपोर्ट्स की माने तो रोहन और श्रधा अगले साल शादी करेंगे और तो और दोनों की शादी की तैयारिया भी अभी से शुरू हो चुकी है सोर्सस की माने तो श्रधा की मौम शिवांगी कपूर शादी को लेकर काफी एकसाइटेड है और वो अभी से शादी को खास बनाने के लिए तरहे तरहे के आईडिया भी दे रही है हाला कि शद्धा कपूर के पाबा शक्ती कपूर ने इन तमाम खबरों का खंडन किया है उन्होंने कहा है कि शद्धा की शादी नहीं हो रही है वहीं एक इंट्रिव्यू में जब शद्धा से रोहन के साथ अफेयर को लेकर पूछा गया था तो उन्होंने कहा था कि रोहन और वो सिर्फ अच्छे दोस्त हैं और एक दूसरे को समझते हैं इसलिए एक साथ वक्त बिताना उन्हें अच्छा लगता है लेकिन इस साल रोहन के साथ उनके अफेर की खबरे उनने के बाद अब शादी की खबरे भी तेजी से उनने लगी है कहा जाने लगा है कि दोनों अगले साल शादी की बंधन में बंद सकते हैं तो क्या वो आकई दिलवाले रोहन दुलहन या श्रधा को ले जाएंगे ये देखना दिलचस्प रहेगा प्यार एर्पोर्ट आईबिसी 24